हेलो दोस्तों, आ गया social science सेट टू का ऑब्जेक्टिव प्रश्न। तो आप सभी छात्र एक एक वीडियो को लाइक कर दो ताकि मैं वीडियो को स्टार्ट करूं और एक एक क्वेश्चन के आंसर आप सभी को बता दूं। आप सभी लोग फटाफट लाइक कीजिए, क्योंकि इसके पहले वाले वीडियो में हम आप सभी को एक से लेकर बीस तक ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का आंसर बताए थे और इस वीडियो में इक्कीस से चालीस तक का Objective Question का आप आपको आंसर बताएंगे, ठीक है। तो सभी लोग वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो चलिए हम दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पर इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि किस देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है? तो आप सभी का सही उत्तर होगा option number D Britain. Britain देश में बहुदलीय व्यवस्था नहीं है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ब्रिटेन, ठीक है। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन है बाईस नंबर दोस्तों कि गठबंधन की सरकार बनाने की संभावना किस प्रकार की दलीय व्यवस्था में होती है? तो बहुदलीय व्यवस्था हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बहुदलीय व्यवस्था में होती है। इसका हम लोग बिल्कुल सही आंसर देंगे ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आप सभी याद रखना। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा तेईस नंबर। यहाँ पर दोस्तों तेईस नंबर प्रश्न है कि किसी भी देश में राजनीतिक स्थायित्व के लिए निम्नलिखित निम्नलिखित क्या आवश्यक नहीं है? निम्नलिखित में कौन आवश्यक नहीं है? तो इसका हम लोग सही जवाब क्या देंगे दोस्तों? हम लोग बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन नंबर डी देंगे, सरकार द्वारा विरोधी दलों को नज़रबंद करना। सरकार द्वारा विरोधी दलों को नज़रबंद करना, इसको हम सही उत्तर देंगे। ऑप्शन नंबर क्या देंगे दोस्तों? डी देंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर चौबीस नंबर ध्यान से देखिएगा। चौबीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित निम्नलिखित कौन सी चुनौती राजनीतिक दलों की नहीं है? निम्नलिखित कौन सी चुनौती राजनीतिक दलों की नहीं है? तो हम इसका आंसर क्या देंगे? ऑप्शन नंबर डी देंगे, विपरीत सिद्धांत रखने वाले राजनीतिक दलों को दलों से गठबंधन करना। इसका हम लोग सही जवाब देंगे। ऑप्शन नंबर क्या देंगे दोस्तों? डी देंगे, ठीक है। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन आपको हम बताएंगे पच्चीस नंबर, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर पच्चीस नंबर क्वेश्चन कि दल बदल कानून निम्नलिखित में किस पर लागू होता है? दोस्तों आप सभी को पता है कि दल बदल कानून किसे कहते हैं। आप सभी को बोर्ड परीक्षा में पाँच नंबर का यह क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप लोग याद किए होंगे तो इसका आंसर फटाक से बता बता सकते हैं कि दल बदल कानून सांसदों और विधायकों पर लागू होता है। तो हम लोग इसका सही जवाब देंगे ऑप्शन नंबर ए देंगे, सांसदों और विधायकों पर दल बदल कानून नियम किया जाता है, ठीक है, मतलब कि उस पर यह नियम लागू होता है। और छब्बीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि राजनीतिक दलों को मान्यता और उसका चुनाव चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो निर्वाचन आयोग द्वारा, न कि राष्ट्रपति द्वारा और न ही प्रधानमंत्री के द्वारा, बल्कि निर्वाचन आयोग के द्वारा ही उसका चुनाव चिन्ह और मान्यता दी जाती है। तो हम लोग इसका सही आंसर क्या देंगे? ऑप्शन नंबर सी देंगे, ठीक है। और दोस्तों सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखिए, एक सत्ताईस नंबर भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित निम्नलिखित कौन राष्ट्रीय दल नहीं है? निम्नलिखित में कौन राष्ट्रीय दल नहीं है? तो भारतीय राष्ट्रीय जनता दल, भारतीय जनता पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, ये सभी क्या है? राष्ट्रीय मतलब कि दल है। और लोक जनशक्ति पार्टी ये राष्ट्रीय दल के अंतर्गत नहीं आता है, तो हम लोग इसका आंसर देंगे ऑप्शन नंबर सी।
और अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि जनता दल यानी कि यूनाइटेड पार्टी का गठन कब हुआ? ध्यान से देखिएगा, जनता दल जिसको हम लोग यूनाइटेड कहते हैं, ठीक है, यूनाइटेड पार्टी का गठन कब हुआ था? यह क्वेश्चन पंद्रह के सेकंड पाली में, अट्ठारह के सेकंड पाली में, बीस के सेकंड पाली में, इसका मतलब कि यह क्वेश्चन बाईस के सेकंड पाली में कंफर्म दोस्तों ये क्वेश्चन पूछेगा। हो सकता है कि प्रथम पाली में पूछे या फिर सेकंड पाली में, लेकिन ये क्वेश्चन अवश्य पूछेगा, ठीक है। पंद्रह अठारह बीस में पूछा है तो बाईस में अवश्य पूछेगा, ठीक है। तो हम लोग इसका आंसर क्या देंगे? ऑप्शन नंबर बी देंगे उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में, ठीक है, यूनाइटेड पार्टी का गठन हुआ था, ठीक है। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन उनतीस नंबर है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर उनतीस नंबर प्रश्न है कि गठबंधन सरकार की पकड़ प्रशासन पर होती है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ढीली होती है, ठीक है, ढीली होती है। तीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में किसे विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है? तो जम्मू कश्मीर होगा। देखिए तो ऑप्शन नंबर में दिया होगा जम्मू कश्मीर सी में दिया है, तो अब इसका आंसर जम्मू कश्मीर हो जाएगा, जिसे विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है, ठीक है, याद रखना। अगला दोस्तों क्वेश्चन इकतीस नंबर दोस्तों कि निम्न में कौन सी स्थिति लोकतंत्र की सफलता के लिए सबसे आवश्यक है? सबसे आवश्यक है, तो हम लोग इसका सही जवाब देंगे ऑप्शन नंबर ए देंगे, मजबूत जनमत, मजबूत जनमत ऑप्शन नंबर ए देंगे, ठीक है। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि वर्तमान में नेपाल की शासन प्रणाली क्या है? तो लोकतंत्र है। वर्तमान में यानी कि इस समय नेपाल की शासन प्रणाली क्या है? तो लोकतंत्र क्या हो जाएगा? लोकतंत्र ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि लोक नेपाल में अभी लोकतंत्र की स्थापना है, ठीक है, राजतंत्र की नहीं है। अगला दोस्तों क्वेश्चन है थर्टी थ्री यानी कि तेरह नंबर दोस्तों तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई? भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों हम लोग इसका सही जवाब क्या देंगे? तो हम लोग इसका सही जवाब देंगे ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में भारतीय जनता पार्टी की स्थापना हुई, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन थर्टी फोर मिलेगा, ठीक है। थर्टी फोर नंबर दोस्तों प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? कमल का फूल होगा। भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है दोस्तों? कमल का फूल, जो उन्नीस के सेकंड पाली में पूछा गया था, तो हम लोग इसका आंसर देंगे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कमल का फूल। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि किस, किसके नेतृत्व में उन्नीस सौ सतहत्तर में जनता पार्टी की सरकार का गठन हुआ? मतलब किसके, मतलब कि उस समय कौन था, मतलब कि राष्ट्रपति? कर्पूरी ठाकुर, चंद्रशेखर, जगजीवन राम या फिर मोरारजी देसाई थे। हम लोग इसका सही जवाब क्या देंगे दोस्तों? हम लोग इसका सही जवाब देंगे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मोरारजी देसाई, उस समय के प्रधानमंत्री, ठीक है। और छत्तीस नंबर प्रश्न है दोस्तों कि बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कांसी राम, ठीक है, कांसी राम ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा दोस्तों? बी हो जाएगा। यह क्वेश्चन सभी क्वेश्चन दोस्तों आप सभी से बोर्ड में पूछा गया है, एक एक क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया है। देखिए ये भी क्वेश्चन आपके बीस के सेकंड पाली में, ये भी बीस के सेकंड पाली में, ये भी बीस के सेकंड पाली में पूछा गया है। तो हो सकता है ये क्वेश्चन बाईस या तेईस यानी कि बाईस में कंफर्म पूछा जा सकता है, ठीक है। और दोस्तों अंतिम प्रश्न है कि बांग्लादेश कब स्वतंत्र हुआ, यानी कि कब आज़ाद हुआ? तो आप सभी को पता होगा कि बांग्लादेश हमारे ही देश का एक हिस्सा रहा था पहले, लेकिन अब उसको मतलब अलग कर दिया गया। जैसे बांग्लादेश हो गया, श्रीलंका हो गया, श्रीलंका नहीं दोस्तों, बांग्लादेश और पाकिस्तान और भारत, ये तीनों एक ही में था, ठीक है। और इन तीनों को अलग किया गया तो पाकिस्तान कब आज़ाद हुआ आप सभी को मालूम होगा, और श्रीलंका कब आज़ाद हुआ ये भी आप सभी को मालूम होगा, और इंडिया भी कब आज़ाद हुआ ये भी आप सभी को मालूम होगा, और बांग्लादेश कब आज़ाद हुआ तो उन्नीस सौ बहत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बांग्लादेश उन्नीस सौ बहत्तर में आज़ाद हुआ दोस्तों। दोस्तों लेकिन यहाँ पर दोस्तों कंफर्म यहाँ पर नहीं हुआ पाया क्योंकि यहाँ पर आंसर गलत दिया है। बांग्लादेश उन्नीस सौ बहत्तर में आज़ाद हुआ था, लेकिन यहाँ पर आंसर दिया है उन्नीस सौ इकहत्तर, तो आंसर उन्नीस सौ इकहत्तर गलत हो जाएगा क्योंकि बहत्तर में बांग्लादेश आज़ाद हुआ था और श्रीलंका उन्नीस सौ अड़तालीस में आज़ाद हुआ था और भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ था, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को यह वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी और काफ़ी पसंद भी आई होगी। तो आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके फटाफट पाँच सौ लाइक दोस्तों पहुँचा दो, ताकि दोस्तों इसके बाद का आपको वीडियो जो मिले वो काफ़ी इंपॉर्टेंट मिले। अगर आप लोग वीडियो को लाइक करोगे तो इसके बाद का जो क्वेश्चन मैं आप सभी को दूंगा social science का नहीं दूंगा बल्कि साइंस का दूंगा। आप लोगों को पता ही होगा साइंस कितना इंपॉर्टेंट होता है हर छात्र के लिए, तो साइंस का इंपॉर्टेंट आप सभी को Objective Question बताऊंगा, निचोड़ Objective Question बताऊंगा जो आपके बुक में भी नहीं दिया हो, ठीक है, आप सभी को हम बताएंगे, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लो। चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो आपको वीडियो मिलेगा।